फिर एक बार देवेंद्र फडणवीस को लीडर ऑफ द हाउस जो है वो चुना गया है, यानी भाजपा का गटनेता जो है वो चुना गया है। अब माहौल आप देख सकते हैं कि विधान भवन में ये माहौल है। भाजपा के इतिहास में ये पहली बार ऐसे हुआ है कि 132 सीटें जो है वो बीजेपी जीत के आई, उसके साथ सात सीटें जो है, सात अपक्ष एमएलए जो है वो बीजेपी को सपोर्ट कर रहे हैं। तो ये महायुति की सरकार बनने जा रही है और Sudhir Mungantiwar ने देवेंद्र फडणवीस के नाम को अनु प्रस्ताव रखा है आपने। और क्या माहौल रहेगा, कैसे रहेंगे पाँच साल? एकनाथ शिंदे जो नाराज है वो क्या कह रहे हैं, इस पर बात करेंगे सुधीर जी से। सुधीर जी, ये देवेंद्र फडणवीस का नाम आपने प्रस्तावित किया है और वो एक मत से मंजूर भी हुआ है, कैसे देखते हैं आने वाले पाँच साल?
देखो, पाँच साल में छत्रपति शिवाजी महाराज के इस महाराष्ट्र की सेवा एक शिव भक्त दिलो जान से करेगा। उनके साथ पूरी महायुति के विधायक रहेंगे, महायुति के कार्यकर्ता रहेंगे, महायुति के नेता रहेंगे। इस महाराष्ट्र को आगे बढ़ाने का हमारा संकल्प है। सत्ता ये साधन है, सत्ता ये माध्यम है, साध्य ये राष्ट्र को महाबनाने के लिए महाराष्ट्र पूरी शक्ति के साथ जो राज्य गीत का सांस्कृतिक मंत्री के नाते मैंने चयन किया था, उसके आखिरी शब्द है दिल्लीचे ही तख्त राखतो महाराष्ट्र माझा। तो ये दिल्ली को आगे बढ़ाना है, देश को आगे बढ़ाना है, तो छत्रपति शिवाजी महाराज का महाराष्ट्र पूरी शक्ति के साथ पीछे रहेगा।
महायुति की सरकार बनने जा रही है, क्या एकनाथ शिंदे डिप्टी सीएम बनेंगे?
नहीं, ये पता नहीं, अभी यादी तो हमको पता है नहीं गया, आउट ऑफ सिलेबस है ये किताब, हमने अभी तक पढ़ा नहीं है, ना ही इसकी जानकारी।
मंत्रिमंडल के जो विभाग है उससे लेकर कोई विवाद है?
कोई विवाद नहीं, नाराज नहीं है। मैं आपको बताता हूँ, एकनाथ जी नाराज नहीं है, देवेंद्र जी के साथ मुलाकात हुई, सब खुश है, कोई चिंता नहीं।
दूसरे, अभी जो भी आने वाले पाँच साल होंगे, लाडली बहन योजना है, उसके पैसे जो है इक्कीस सौ रुपए करने, तो क्या चैलेंज है महायुति की सरकार?
कोई चैलेंज नहीं, बहनों को पैसे देते हुए क्या चैलेंज रहेगा? ढाई करोड़ बहनों के खाते में पैसे देना है, हम निश्चित रूप से देंगे, कोई शंका नहीं।
कौन कौन मंत्री बनेगा
वो तो मुझे पता नहीं, वो तो हमारे अरे भैया, वो कोई पूछ के थोड़ी मंत्री बनाते हैं, वो तो दिल्ली से चिट्ठी आएगी, देवेंद्र जी के साथ सलाह मसलत होगी, देवेंद्र जी आ, के साथ देवेंद्र जी जो यादी भेजेंगे उस पर चर्चा चिंतन मंथन होने के बाद वो नाम तय हो गए।
आप सीनियर लीडर है तो आपको।
हमको पूछ के मंत्री बनाएंगे क्या?
सुधीर जी, एक बात विरोधी पक्ष उठा रहा है, वो कह रहा है कि अभी बीजेपी का गुटनेता चुना गया है, ये गुटनेता जाकर राज्यपाल को मिलेगा, वहां से फिर राज्यपाल एक ऑर्डर निकालेंगे, उससे पहले ही तैयारी शुरू हो गई शपथ विधि की।
देखो, ये टेक्निकल मुद्दों में ही इनकी जिंदगी गई। महाराष्ट्र को आगे बढ़ाने के लिए इनके पास ना का सोच है ना कोई विचार है। महाराष्ट्र को आगे बढ़ाने के सोच को तो ये तो फ्रीजर में बंद करके रख देते, लॉकर में बंद करते। अरे भाई साहब, आप क्या मुद्दे उठा रहे हैं? आप कौन से मुद्दों पे बात कर रहे हैं? आप अपोजिशन में रहने के बाद आपके मन में कोई अच्छा संकल्प है, वो संकल्प बताइए ना।
इनको तो पूरे सिर्फ अपने सम्मान की पड़ी है। मैं तो इनके नेता को एक बात करते सुना, वो जनरल नॉलेज भी बिगाड़ रहे। बोले उन्नीस सौ चौरासी में दो ही खासदार आए थे इनके, अटल जी और आडवाणी जी। कब आए थे? 84 में। 84 में तो एच के पटेल और जंगा रेड्डी आए थे। क्यों ये जनरल नॉलेज बिगाड़ते मुझे पता नहीं। चलो।
Sudhir Mungantiwar बता रहे थे कि कैसे रहेंगे पाँच साल।